ओम नमः शिवाय, जय महाकाल दोस्तों। दोस्तों, हिंदू धर्म में अक्षय तृतीया को दिवाली और धनतेरस की तरह बेहद ही शुभ माना जाता है। जिस तरीके से हम धनतेरस पर सोने चांदी की वस्तुएं खरीदकर घर में लाते हैं, उसी तरीके से कहते हैं अक्षय तृतीया के दिन भी सोना चांदी खरीदने से घर में माँ लक्ष्मी का स्थिरवास होता है। यदि आप सोना चांदी नहीं खरीद सकते हैं तो जो चीज़ें माँ लक्ष्मी को प्रिय होती हैं अपनी क्षमता के अनुसार उन चीज़ों को खरीद कर आप अपने घर में लेकर आ सकते हैं। इसके अलावा सनातन धर्म में कहा गया है अक्षय तृतीया से पहले कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो घर में नेगेटिविटी लाती हैं, आपके घर के वास्तु दोष को खराब करती है। इन चीज़ों को अक्षय तृतीया से पहले घर से निकाल कर बाहर फेंक देना चाहिए, वरना आपके घर से माँ लक्ष्मी रूठ सकती हैं, आपका सौभाग्य दुर्भाग्य में बदल सकता है। साथ ही अक्षय तृतीया के दिन कुछ ऐसे कार्य होते हैं जिन्हें करने की मनाही होती है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं अक्षय तृतीया से पहले कौन सी वो चीज़ें हैं जो हमें अपने घर से बाहर निकाल फेंकनी चाहिए और कौन से ऐसे कार्य हैं जो हमें भूल कर भी अक्षय तृतीया के दिन नहीं करने चाहिए। दोस्तों, शास्त्र में झाड़ू को माँ लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। कहते हैं जिस तरीके से हम अपने घर की लक्ष्मी को, धन को छुपा कर रखते हैं, उसी तरीके से हमें झाड़ू को भी छुपा कर रखना चाहिए। शास्त्रों में झाड़ू के ढेर सारे नियम दिए गए हैं। अक्षय तृतीया से पहले यदि आपके घर में कोई टूटी फूटी झाड़ू है, अक्षय तृतीया के दिन आपके घर में कोई टूटी फूटी झाड़ू है तो ये आपके घर की बरकत को खत्म कर सकती है। आपको माँ लक्ष्मी की पूजा का फल भी नहीं मिलेगा। इसलिए कोशिश कीजिए अक्षय तृतीया के से पहले आपके घर में यदि कोई टूटी फूटी झाड़ू है तो इसे निकालकर बाहर कर दीजिए। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी भी प्रसन्न होंगी और आपके घर में बरकत भी बनी रहेगी। इसके अलावा अक्षय तृतीया से पहले अपने घर से फटे पुराने जूते चप्पल घर से बाहर कर दीजिए, क्योंकि फटे पुराने जूते चप्पल घर में दरिद्रता लेकर आते हैं। घर में कटे फटे जूते चप्पल होने से माँ लक्ष्मी आपके द्वार से लौट सकती है। इसलिए अक्षय तृतीया से पहले अपने घर के जितने भी टूटे फूटे जूते चप्पल हैं इन्हें निकाल बाहर फेंकिए। इसके अलावा घर में यदि आपके टूटे फूटे बर्तन हैं तो ऐसा करने से परिवार में कलह कलेश का माहौल रहता है। माँ लक्ष्मी का स्थिरवास उस घर में नहीं होता। टूटे फूटे बर्तन घर में नकारात्मक ऊर्जा लेकर आते हैं। इसलिए अक्षय तृतीया से पहले आपके घर में जितने भी टूटे फूटे बर्तन हैं इन सबको निकालकर घर से बाहर कर दीजिए। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार माँ लक्ष्मी को साफ सफाई बेहद पसंद है। जिस घर में साफ सफाई होती है उस घर में माँ लक्ष्मी खुद ब खुद आकर्षित होती है। इसलिए कोशिश कीजिए अक्षय तृतीया से पहले अपने घर को साफ सुथरा कर लें। घर में झूठे बर्तन नहीं होने चाहिए, गंदे या बिना धुले कपड़े नहीं होने चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से यदि आपके घर में झूठे बर्तन हैं, गंदे कपड़े हैं या आपका घर साफ सुथरा नहीं है तो माँ लक्ष्मी आपसे रूठ सकती है और आपके घर की सुख संपन्नता छीन सकती है। इसके अलावा दोस्तों ध्यान रखें, घर में यदि आपने प्लांट्स लगाए हुए हैं तो ये पौधे सूखे हुए नहीं होने चाहिए। यदि सूख गए हैं तो या तो इन्हें किसी बहते हुए पानी में प्रवाहित कर दीजिए या इन्हें मिट्टी में गाड़ दीजिए, क्योंकि सूखे पौधे घर में वास्तु दोष का कारण बनते हैं और ऐसा करने से माँ लक्ष्मी भी आपसे नाराज हो सकती है। यदि आप सूखे पौधों को घर से दूर करते हैं तो ऐसा करने से भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की कृपा भी बनी रहती है और जीवन में तरक्की होती है। इसलिए अक्षय तृतीया से पहले अपने घर में जितने भी सूखे पौधे हैं इन्हें घर से बाहर कर दीजिए। चलिए दोस्तों, अब जान लेते हैं अक्षय तृतीया के दिन कौन से ऐसे कार्य हैं जो हमें भूल कर भी नहीं करने चाहिए। यदि आप ये गलतियां करते हैं तो ऐसा करने से माँ लक्ष्मी आपसे नाराज हो सकती है और आपके परिवार को आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ सकता है। कहते हैं अक्षय तृतीया के दिन कभी भी खाली हाथ नहीं आना चाहिए। अक्षय तृतीया का दिन सोना चांदी खरीदने के लिए बेहद ही शुभ माना जाता है, लेकिन यदि आप सोना चांदी नहीं खरीद सकते हैं तो अपनी क्षमता के अनुसार जो चीज़ें माँ लक्ष्मी को सबसे अधिक प्रिय होती हैं, कमल का फूल, पीली कोड़ियाँ, नारियल, इन चीज़ों को लेकर आप अपने घर में आ सकते हैं। घर में ध्यान रखें, अक्षय तृतीया के दिन खाली हाथ नहीं आना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों, यदि आपके घर में तुलसी का पौधा है तो तुलसी के पौधे को कभी भी बिना नहाए धोए नहीं छूना चाहिए, क्योंकि तुलसी के पौधे को माँ लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। कहते हैं भगवान नारायण की पूजा में, विष्णु की पूजा में और लड्डू गोपाल के भोग में तुलसी दल जरूर अर्पित करना चाहिए। यदि आप बिना स्नान किए हुए तुलसी को छूते हैं तो ऐसा करने से माँ लक्ष्मी आपसे नाराज हो सकती है। अक्षय तृतीया के दिन कभी भी किसी से झगड़ा नहीं करना चाहिए। अक्षय तृतीया का दिन बेहद ही शुभ माना जाता है। कोई भी ऐसा काम ना करें जिससे आपके घर में अशांति पैदा हो। शास्त्रों में बताया गया है, जिस घर में झगड़ा होता है, कलह कलेश होता है, उस घर में माँ लक्ष्मी नहीं ठहरती, माँ लक्ष्मी उस घर से चली जाती है। साथ ही ध्यान रखें, अपने घर की स्त्रियों का कभी भी अनादर ना करें। स्त्रियों को माँ लक्ष्मी के समान माना जाता है। कहते हैं जिस घर में स्त्री का सम्मान नहीं होता वहाँ माँ लक्ष्मी की कभी कृपा नहीं होती। इसलिए कोशिश कीजिए अक्षय तौर अक्षय तृतीया के दिन खास तौर पर माँ लक्ष्मी और नारायण का समर्पित दिन है, इस दिन भूल कर भी ये गलती ना करें। अक्षय तृतीया के दिन घर के हर कोने को रोशन करें, घर में अंधेरा ना होने दें। शाम के समय भी हर कोने में कोशिश कीजिए, जिस तरीके से हम दिवाली धनतेरस पर दिए जलाते हैं उसी तरीके से अक्षय तृतीया के दिन भी अपने घर के हर कोने में रोशनी ज़रूर कीजिए, क्योंकि अंधेरा घर में नकारात्मक ऊर्जा लेकर आता है। तो इस दिन घर को रोशन करके अपने घर की नेगेटिविटी को दूर कीजिए और घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास कीजिए। सकारात्मक ऊर्जा होने से घर में माँ लक्ष्मी का वास होता है। तो दोस्तों, ये थी कुछ जानकारी जो आपको अक्षय तृतीया के दिन भूलकर भी नहीं करनी चाहिए और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हम अक्षय तृतीया से पहले अपने घर से बाहर निकाल देनी चाहिए ताकि माँ लक्ष्मी प्रसन्न हो सके। उम्मीद करती हूँ इस वीडियो से आप लाभ ज़रूर उठाएंगे। दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आई और आपको लगा हो कि आपको कोई जानकारी मिली है, वीडियो को फ्रेंड फैमिली के साथ में लाइक शेयर जरूर कीजिए। चैनल पर पहली बार मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि ऐसी और वीडियो आपको समय से मिल सके। तो चलिए मिलती हूँ नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, खुश रहिए।